Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो आइए देखते हैं एग्जाम गुरु बुक का बहुत ही शानदार सैंपल पेपर आपके सामने यहाँ पर हम करने वाले हैं। मैथमेटिक्स CLASS 10 का बेसिक और एडवांस लेवल दोनों को कवर करेगा, बट ज़्यादातर क्वेश्चन आपको इसके बेसिक लेवल के मिलेंगे। तो आइए, ये 40 मार्क्स का टेस्ट पेपर है और इसमें पर्टिकुलरली कुछ चैप्टर्स कवर किए गए हैं। आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन करते हैं। इस क्वेश्चन पेपर का केवल बेसिक है, कंसेप्ट को समझना और जल्दी जल्दी से आप जहां पर दिक्कत होगी बोलेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, for what value of scale the equation has equal root concept लगेगा। देखिए a x square plus b x plus c और कंसेप्ट होता है b square minus four a c equal to कितना, जीरो। ओके, तो b square minus four a c equal to zero के कंसेप्ट से इस क्वेश्चन को आप बहुत ईजी से कर सकते हैं। के की वैल्यू देखिए आ रही है प्लस माइनस टू। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्वाड्रेटिक का है। For what value of a quadratic equation has no real root. वाह भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, मैं कहूंगा ये एडवांस टाइप का क्वेश्चन है। कह रहा है नो रियल रूट्स, तो आपको पता है कि डी की वैल्यू क्या होती है, less than zero. No real roots के लिए डी की वैल्यू क्या होती है, लेस देन जीरो। तो यहाँ पे b square minus four a c कर दीजिए, लेस देन जीरो आ जाएगा। ओके, बी, बी की वैल्यू देखिए कितनी है, माइनस सिक्स, और माइन-, बी माइनस सिक्स का square minus four into a की वैल्यू देखिए चमक रही कितनी, थ्री ए, और सी की वैल्यू वन है, तो माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा, thirty six minus four into three a, मतलब कितना हो गया, ट्वेल्व ए, लेस देन कितना, जीरो। ओके, अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। हमारे पास आ चुका है thirty six minus twelve a less than zero, तो यहाँ पर थर्टी सिक्स है और इस तरफ चला जाएगा जीरो के साथ ट्वेल्व ए, तो बन गया प्लस का ट्वेल्व ए। ओके, और ट्वेल्व से डिवाइड कर दीजिए, कितने बार हो गया थ्री, मतलब ए की value greater than three. Answer क्या आएगा, ए ग्रेटर देन थ्री। थ्री की तरफ मुंह खुला हुआ है, मतलब इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं ए ग्रेटर देन थ्री, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ए ग्रेटर देन थ्री। ये आपके लिए नया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है find the root of the equation x square plus ten plus, seven x plus ten equal to zero. एकदम झंडू बाम क्वेश्चन, हर किसी से बन जाएगा। X square plus seven x plus ten equal to zero, middle term splitting कर दीजिए और आपके पास आंसर आएगा। भाई कंस्ट्रक्शन हट चुका है सिलेबस से, हट गया ना, इसलिए कोई बात ही नहीं, कंस्ट्रक्शन को करेंगे ही नहीं। ओके, ये पा-, पार्ट्स को डिवाइड करना था, खैर हट चुका है तो टाटा बाय बाय। आगे करते हैं, देखिए कह रहा solid twelve solid sphere are the same radii by made by melting a solid metallic cylinder of base diameter two centimetre and high, height इतनी दी गई sixteen centimetre. Find the diameter of the each sphere. देखो भाई क्या कह रहा है, कह रहा है कि बारह सॉलिड स्फीयर बनाए गए हैं, कितने, बारह, एक सिलेंडर को पिघला करके बनाए गए हैं जिसका डायमीटर है दो। तो देखिए भाई साहब टू are, डायमीटर मतलब रेडियस का डबल कितना दिया है टू सेंटीमीटर, तो आर कितना होगा टू बाई टू मतलब वन सेंटीमीटर, और हाइट कितनी दी गई है एच इक्वल टू कितना सिक्सटीन। तो देखिए एक सिलेंडर को पिघला करके बारह छोटी छोटी गेंदें बनाई गई हैं, तो एक सिलेंडर का वॉल्यूम इक्वल टू बारह छोटी छोटी गेंदों का वॉल्यूम। तो सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होता है पाई आर स्क्वायर एच, और ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाई एक गेंद का वॉल्यूम कितना होगा four by three pi r cube, क्योंकि जो बॉल होगी वो क्या होगी स्फेरिकल। ओके, फिर कह रहा है कि बताइए डायमीटर ईच स्फीयर का कितना होगा। चलिए तो वैल्यू पर पुट कर दीजिए। देखिए पाई से पाई क्या हो गया, कैंसिल हो गया, r square, r means one into one, because radius कितनी दी गई देखिए one equal to four by three, नई वाली जो बॉल है उसका रेडियस कितना होगा आर क्यूब फाइंड करना है इंटू ट्वेल्व। सॉल्व करने पर आर की वैल्यू वन आई है, बट यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है डायमीटर, तो इस इसको क्या कर देंगे two r, so two into one, answer कितना आ गया टू। डन, बोलिए कोई दिक्कत तो नहीं है ना।
चलिए भाई अगला क्वेश्चन करते हैं। Two cones have their height in the ratio H one upon three. Height का रेशियो देखिए दो कोन का कितना है वन अपॉन थ्री और इनकी रेडियस का रेशियो कितना है थ्री अपॉन वन। कह रहा है इनके वॉल्यूम का रेशियो निकालना है। सो सिंपल क्वेश्चन, पहला वाला वॉल्यूम बटे दूसरा वाला वॉल्यूम, वन अपॉन थ्री से one upon three, tata bye bye, pi से pi bye bye, R upon R one upon R two का square into H one upon H two. तो वैल्यू रख दो भाई, R one upon R two कितनी आई थी देखिए थ्री अपॉन वन, तो थ्री अपॉन वन का स्क्वायर हो जाएगा नाइन और वन अपॉन थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ गया थ्री अपॉन वन। क्लियर हुआ? <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या आया है देखिए, कह रहा question find the radius of the largest right circular cone that can be cut out from a cube of 4.2 centimetre. कह रहा है कि बताइए रेडियस क्या होगी लार्जेस्ट राइट सर्कुलर कोन की जिसको कट किया जा सके क्यूब से, जिसका 4.2 सेंटीमीटर है। भाई देखते ही बताने वाला क्वेश्चन है। एक क्यूब है ये देखिए, तो क्यूब की एक फेस नीचे से होगी, एक ऊपर से होगी, एक हर तरफ से होगी। अब इसमें कह रहा है कि सबसे बड़ा कोन आप कितना, उसकी रेडियस क्या होगी। तो भाई जब आप कोन काटते हो तो कोन के नीचे वाला पार्ट क्या बनता है, सर्किल, सर्किल बनता है। और आपके पास ये क्यूब है, मतलब इस क्यूब की ये जो लेंथ होगी वो किसका काम करेगी, डायमीटर का। किसका काम करेगी, डायमीटर का। तो इसकी लेंथ कितनी है four by two, four point two. और भाई रेडियस पूछी गई है तो फोर पॉइंट टू का हाफ कर दो ना, आंसर बोलो कितना आ गया टू पॉइंट वन। बोली क्लियर है? ओके, आ गए हैं सबसे घातक प्रश्न जो है असर्शन एंड रीजन, दिमाग को घुमाने वाले। चलिए करते हैं, ये तो आपको याद हो चुके होंगे, पहला सही दूसरा गलत, दूसरा सही पहला गलत, ए आर का रीजन है, आर ए का रीजन है, कोई करने वाली बात ही नहीं है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। कह रहा है कि four x square minus twelve x plus nine के रिपीटेड रूट्स हैं। क्या है रिपीटेड रूट्स? मतलब रिपीटेड रूट्स का मतलब अल्फा इक्वल टू बीटा, जो अल्फा है वो बीटा है। ओके, <clears throat> अगला है the quadratic equation this having repeated root if discriminant greater than zero. भाई तो ये तो पता लग गया, ये ट्रू है कि फॉल्स है? फॉल्स है भाई। रिपीटेड रूट के लिए डी इक्वल टू जीरो होता है। क्या होता है D equal to zero? Hmm,
sir ये हैंग हो गया।
okay wait wait wait, okay तो थोड़ा टेक्निकल फॉल्ट हो गया था, उसको अब सही कर दिया आपने। तो देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्या कह रहा है कि यहाँ पर क्वेश्चन का कहना है कि quadratic equation has repeated roots. कह रहा है कि इसके रिपीटेड रूट्स हैं। चलो भाई तो निकाल लेते हैं, रिपीटेड रूट्स होंगे तो क्या कंडीशन होती है, d equal to zero, b square minus four A C equal to zero. तो इस इक्वेशन का मैं b square minus four A C निकालता हूँ। बी की जगह कौन बैठा, बारह, तो बारह का स्क्वायर हो गया कितना, वन फोर्टी फोर माइनस, है ना, हाँ वही माइनस बारह है, माइनस बारह का square one forty four, four A C, four into four कितना सिक्सटीन, और सिक्सटीन नाइन या वन फोर्टी फोर। भाई बिल्कुल सही बात है, one forty four minus one forty four equal to कितना जीरो, मतलब वाकई में d इक्वल टू जीरो है, मतलब रिपीटेड रूट्स है। अब देखिए क्या कह रहा है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रिपीटेड रूट होते हैं अगर d ग्रेटर देन जीरो। भाई झूठ बोल रहे हो तुम तो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट होने के लिए d रिपीटेड रूट होने के लिए d इक्वल टू जीरो होना चाहिए, और भाई साहब क्या बोल रहे हैं, d greater than zero, that is totally false. तो क्या हुआ, एसर्शन तो ट्रू है मगर रीजन क्या है, फॉल्स है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा भाई, सी होगा। ओके सी ऑप्शन होगा। चलो भाई अगले क्वेश्चन में आ जाओ।
ये देखो भाई क्या कह रहा है सरसन, if the number of the runs obtained by 11 player of the cricket team ढा ढा ढाई इक्वल टू कितना है 30। चलो भाई सब सिंपल डेटा दिया है, कह रहा मीडियन इक्वल टू इतना होता है, मीडियन इक्वल टू इतना होता है। चलो गिन लेते हैं डेटा अपन, 1 2 3 4 5 6 7 8, ओके 8 8 8 के बाद देख लें थोड़ा सा, हाँ, और यहाँ पे 9 है और यहाँ पे 10 है और 11 है। ओके, तो ये अपने पास टोटल कितने डेटा दिए गए हैं, 11। कितने डेटा दिए गए हैं, 11। तो रूल क्या होता है, अगर मीडियन में 11 डेटा दिए गए हो, सारे डेटा को पहले इंक्रीजिंग ऑर्डर में असेंडिंग करो, जमा लो। ओके, सो ये है, ये हमने सारे डेटा को इंक्रीजिंग ऑर्डर में जमा लिया, यस और नो। और फिर मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है, 11 क्या है, ऑड है, 11 क्या है, ऑड। तो ऑड के लिए बच्चों मेरे फॉर्मूला आपको याद होगा, N plus one by two था को मत भूलना, था था था, N plus one by two th data, तो एन कितना है 11, तो ग्यारह प्लस एक बटे दो यानी कि बारह बटे दो अथ, ओके, यानी छयथ, यानी कि सिक्स्थ डेटा। तो सिक्स डेटा की पहचान करी जाए, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं और ये नहीं, ये नहीं, बट ये है। तो करेक्ट आंसर कितना है, 27। तो भाई साहब कह रहा है मीडियन 30 है, गलत बोल गए, मीडियन तो कितनी आ रही है 27। तो ये पहला एसर्शन क्या हो गया, फॉल्स। एसर्शन क्या हो गया, फॉल्स, बट रीजन तो बिल्कुल ट्रू है, मैंने यही फॉर्मूला यूज किया है। बोलो यस और नो, मतलब assertion is false but reason is true. आ गया ना मजा। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। भाई साहब एडवेंचर कप देखो, वर्ल्ड कप जिता के रख दिया है, यहाँ पर कितनी बड़ी एक्टिविटी दे रखी है। ओके चलो भाई साहब देखते हैं क्वेश्चन कह रहा है, हम्म, <clears throat> एडवेंचर कैंप टॉपिक है, एडवेंचर कैंप। आ जाइए थोड़ी सी कथा कहानी सुन ले। Adventure camps are the perfect place for the children to practice decision making for themselves without parents and teachers guiding them everyone every move. भाई साहब इसका कोई मतलब नहीं आपकी ज़िंदगी से, मैथमेटिकल ज़िंदगी से। आगे आते हैं, देखते हैं। Some student of the school reaches for the adventure Mukteshwar. Okay, uh, at the camp, uh, the, the waiters served some student with a welcome drink, cylindrical glass and some student hemispherical cup whose dimensions shown are above. Okay भाई साहब, मतलब ये लोग पहुंचते हैं तो इनको दो तरीके के ग्लास में welcome drink मिलता है, कुछ को इस सिलेंड्रिकल फॉर्म में मिलता है, कुछ को कप की फॉर्म में मिलता है। चलो भाई साहब बहुत बढ़िया। After the day, after that they went to a jungle track. The jungle track was enjoyable but tiring, मतलब थका देने वाला। एज डस्क फेल, जैसे ही अंधेरा होने वाला होता है, it was time to take shelter. Each group of 4 student were given canvas area 551 meter square. Each group had to make a conical tent accommodate all of the 4 student, assuming that all the stitching and wasting incurred while cutting would amount to 1 meter square. The sh-, student put the tents, the radius of the tent is 7 meter. देखो भाई बहुत सारी जानकारी इसमें दे दी है। ओके, और आपको अब एक एक चीज यहाँ से पूछी जा रही है, है ना, और सारी जानकारी आपको क्या दे दी गई है। देखिए इसमें बस ये लास्ट वाली लाइन थोड़ी सी परेशान करेगी, बाकी क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल टाइप का क्वेश्चन है। आइए देखते हैं। सबसे पहला काम, काम है, कह रहा है the volume of the cylindrical glass. लियो भाई सबसे पहले ग्लास की बात कर लो, तो ये volume of the cylindrical glass, देखिए इसमें आपको क्या निकालना पड़ेगा, पाई आर स्क्वायर एच। क्या निकालना पड़ेगा, Pi r square h, so simple. तो simple pi r square h निकाल दीजिए। देखिए इस तरीके से, ये देखिए volume of the cylindrical glass equal to pi r square h, तो डायमीटर सेवन है तो रेडियस कितनी हो जाएगी सेवन बाई टू, हाइट दी गई है, टाटा बाय बाय, बोलिए बन जाएगा ना? Okay done, correct option is D, ताला मार दीजिए, डी का हो गया भाई साहब। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा भाई साहब, देखिए the volume of the hemispherical cup, कहाँ गया हेमिस्फेरिकल कप, ये देखो भाई साहब, तो ये हेमिस्फेरिकल कप है और आपको पता है हेमिस्फेयर का जो वॉल्यूम होता है two by three pi r cube, मगर संभल के बच्चों यहाँ पर डायमीटर भी सेवन है, ओके, मतलब यहाँ तक का कितना होगा सेवन, तो रेडियस कितनी होगी सेवन बाई टू, रेडियस कितनी होगी सेवन बाई टू, ओके, तो बस एक ही रेडियस की जरूरत पड़ती है इसमें, तो two by three pi r cube जिंदाबाद। चलिए आज ही लगा दीजिए, so done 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 done, two by three pi r cube seven by two seven by two, बोलो कर लोगे ना? Okay clear. So volume of the semispherical cube आ गया two by three pi r cube, ठीक है ना। अब चलिए आगे पढ़ते हैं, देखिए क्या कह रहा है आगे। थर्ड क्वेश्चन क्या है भाई साहब, ये क्वेश्चन है which container had more juice and by how much, किस कंटेनर में ज़्यादा जूस होगा भाई, दोनों को जी भर के देखो, जी भर के देखो कहाँ गया भाई साहब हमारा वॉल्यूम, ये है चार सौ चार, कितना है चार सौ चार, और भाई साहब इसमें कितना है एट्टी नाइन पॉइंट एट थ्री। अरे भाई साहब इनको तो जूस की जगह तुमने चाय के कप में दे दिया है, बैंड बजा दी जूस पीने वालों की, चार सौ चार वालों को खूब पीने को मिल गया, बोलो हाँ। और ये देखो इन कप वालों को, ये तो बेचारे कुपोषित हो गए बच्चे। तो चलिए अब इसमें से क्या करना पड़ेगा, इनको माइनस कर दो, कह रहा कितना किसका ज़्यादा है, तो बताओ किसका ज़्यादा भाई, सिलेंड्रिकल कप का, किसका, सिलेंड्रिकल कप का, और इसका बहुत कम है, बोलो क्लियर हुआ? ओके, सो कितना कम है, तो भैया भाई साहब माइनस कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चार सौ चार पॉइंट दो पाँच में से एट्टी नाइन पॉइंट एट थ्री को माइनस करो, आंसर निकालो, बोलो डन। चलो टाटा बाय बाय करते हैं अगले क्वेश्चन को है, अगला क्वेश्चन चौथा भी है, ओ माय गॉड चौथा question. Okay refer to the tent, tent पे आ जाओ, आ जाओ टेंट पे। The height of the conical tent prepared to accommodate four student, okay कह रहा हाइट निकालनी है, हाइट निकालनी है, ओके देखिए कैसे हाइट निकालेंगे, तो इसके टेंट के बारे में आप पढ़ लो, टेंट के बारे में आप पढ़ लो। इसकी रेडियस कितनी दी है सेवन, इसकी रेडियस कितनी दी है सेवन, और इसका एरिया कितना दिया है फाइव फिफ्टी वन, एरिया, एरिया कितना दिया है फाइव फिफ्टी वन। मतलब भाई टेंट का एरिया कितना होता है, टेंट का एरिया होता है पाई आर एल, कितना होता है पाई आर एल, और पाई आर एल की वैल्यू कितनी दी है भाई फाइव फिफ्टी वन, तो पाई आर एल की वैल्यू फाइव फिफ्टी वन रख दो, आंसर आ जाएगा। देखो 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 देखो, ये देखो, ये देखो, ये पाई आर एल है और ये पाई आर एल की वैल्यू कितनी होगी फाइव फिफ्टी वन। सो मैं लिखता हूँ एक बार pi r l equal to five fifty ही है, सॉरी, ओके। तो पाई का मतलब पाई twenty two upon seven, radius कितनी दी है सेवन। अब बच्चों तुमको एल तो पता होगा, एल को बोलते हैं स्लांट हाइट, क्या बोलते हैं एल को स्लांट हाइट। ये होती है एल और ये होती है under root r square plus h under root h square, होती है कि नहीं होती? तो इसकी जगह कर दो under root h square plus r square, बोलो यस और नो, क्लियर है? <clears throat> चलो अब देखो सात से सात कैंसिल कर दिया, 550 के नीचे 22 आ गया, इधर क्या बच गया, इधर बच गया है under root R square plus H square. R की वैल्यू पता है आपको फोर्टी सेवन, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, पुट कर दो, आठ सर हाइट कितनी आ गई 24। बोलो क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या है भाई, लास्ट वाला क्वेश्चन, लास्ट वाला, how much space on the ground occupied by the each student. देखो यार ऊंची दुकान फीका पकवान, क्वेश्चन है महान मगर उत्तर है एकदम परेशान। देखो यहाँ पर कितना सिंपल आंसर दे रहा है, यहाँ पर आंसर देखो रेडियस में सर्कल बन रहा है नीचे, इतना इजी क्वेश्चन यार, इसको तो 10वीं क्लास का बच्चा कर ही लेगा। पाई आर स्क्वायर, क्या करना है, पाई आर स्क्वायर. देख लो भाई साहब पाई आर स्क्वायर, ये देखो पाई इंटू are का स्क्वायर है ना, आ गया समझ में, कोई दिक्कत? चलिए अब कह रहा है देखिए चार स्टूडेंट के लिए एरिया कितना लग रहा है 154, तो एक स्टूडेंट के लिए एरिया निकालना पड़ेगा। बोलो भाई साहब 154 में 5 का 4 का डिवाइड कर देंगे, आ गया 38.5। बोलो क्लियर है, आ गया समझ में ना? तो इस तरीके से क्वेश्चन को आराम से देखिए, क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, एक्टिविटी को देख करके डरना नहीं है। चलो करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखो रेसिंग के लिए तैयार धावक है, सीटी बजेगी और ये दौड़ेगा। ओके, स्टॉप क्लॉक हाथ में है। A stopwatch has used to find the time that it took group of students run to 100 meter. Okay, हमने मान लिया आपकी बात, स्टॉप क्लॉक लेकर के कोच तैयार है। देखते हैं टाइम इन सेकंड्स, 0 से लेकर के 20 से लेकर के नंबर ऑफ स्टूडेंट 8 है, 20 से लेकर 40 में 10 है, 40 से लेकर 60 में 13 है, और 60 से लेकर 80 में 6 है, 80 से लेकर 100 में 3 है। अरे भाई ये सब तो ठीक है, मगर पूछना क्या है, the estimated mean time taken by the student to finish the race. Okay देखो भाई इतने बच्चे हैं, 8 बच्चों ने 0 से लेके 20 सेकंड लगाया है रेस को फिनिश करने में, 10 बच्चों ने कितना लगाया है 20 से लेके 40। हमको इन सब का मीन निकालना है, तो बहुत ही सिंपल, क्या करेंगे सबसे पहले निकालेंगे मिड वैल्यू। क्या निकालेंगे, मिड वैल्यू, खांचा बनेगा मिड वैल्यू का, तो 0 प्लस 20 का आधा कितना हुआ 10। अगला क्या होगा बोलो, 20 प्लस 40 का कितना होगा भाई 30। ओके 20 प्लस 40 का कितना होगा 30। और इनकी सबकी हम फ्रिक्वेंसी लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे कुछ इस तरीके से। याद आया कुछ? यस। तो ये देखिए ये डेटा है, मिड वैल्यू आ गई, ठाए ठाए ठाए, ओके पूरी की पूरी। और ये देखिए टोटल फ्रिक्वेंसी है इसकी, ध्यान से देखो भाई टोटल फ्रिक्वेंसी। अब इसके बाद में डी आई, देखो आपकी मर्जी, आपको लगाना है तो सीधे sigma F I X I लगा दो, चाहे तो आप डी आई वाला लगा दो। डी आई लगाने से डेटा छोटा हो जाएगा, तो ये देखो पकड़ लिया बीच का बंदर डी, ओके तो डी को माइनस कर दिए, डी से एक्स ए को माइनस कर दीजिए, देखिए तो एक्स आई माइनस ए, दस में से चालीस, दस में से पचास गए, कितना बचा माइनस चालीस, माइनस बीस, जीरो, बीस और चालीस। ओके फिर क्या करते हैं एफ आई डी आई, कूद पड़ो, आठ टू देगा चालीस के साथ कितना आएगा माइनस तीन सौ बीस, यस और नो, और टोटल हमने ऐड कर दिया तो कितना आ गया माइनस दो सौ अस्सी। Okay F I D I clear हो गया ना, ये तो सब करा हुआ है भाई, बच्चों वाली चीज़ है। तो अब आइए X bar is equal to क्या होता है, भूले तो नहीं होगे, sigma F I D I upon sigma F I, और जो वादा किया है वो निभाना पड़ेगा। तो ये है ए, क्योंकि जो आपने माइनस किया था उसको आपको ऐड करना पड़ेगा, क्या हो गया प्लस ए, ए की वैल्यू कितनी है भाई साहब 50, और ये कितना निकला है माइनस दो सौ अस्सी, और टोटल जमहूरिये कितने हैं भाई साहब 40।
तो 280 बटे चालीस और साथ में ये माइनस लगेगा और साथ में क्या जुड़ेगा 50, तो आंसर कितना आ रहा है 43। चलिए तो पहला ऑप्शन है कि इनका सबका स्टूडेंट का मीन कितना आएगा भाई साहब 43। अगला क्वेश्चन देखिए, second question, what will be the upper limit of the modal class. क्या पूछ लिया भाई साहब, क्या पूछ लिया, इतना सस्ता क्वेश्चन कोई पूछता है क्या? Upper limit of the modal class, भाई मॉडल क्लास सबसे ज़्यादा बड़ी वाली क्लास है 60। क्या है आंसर इसका? 60। ओके, तो करेक्ट आंसर होगा इसका 60, बिल्कुल सही बात है, correct answer is C. Okay, third question में चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है the construction of the cumulative frequency table is use for. Cumulative frequency कहाँ यूज होती है? तो बच्चे बच्चे को पता है median. The sum of the lower limit of the median class and modal class. The sum of the lower limit of the median class and modal class, मतलब कि मीडियन क्लास की लोअर लिमिट और मॉडल क्लास की लोअर लिमिट। तो भाई साहब मीडियन निकालनी पड़ेगी और मॉडल निकालनी पड़ेगी। तो मीडियन के लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए टोटल नंबर ऑफ डेटा हमको ऐड करने पड़ेंगे। मॉडल क्लास की लोअर लिमिट तो 40 है, ये तो पता चल गया। मॉडल क्लास की लोअर लिमिट क्या है, 40 है। अब हमको पता करना है मीडियन क्लास की लोअर लिमिट। तो मीडियन क्लास की लोअर लिमिट पता करने के लिए दोस्तों कैसे करते हैं, सबसे पहले इनकी सीएफ बनाओ। क्या बनाओ? सीएफ। तो चलो बातों बातों बना लेते हैं। 8 और 10 18, 18 और 13 8 3 11, 31, 31 और 6 है ना, 31 और 6 कितना 37, और 37 और 3 कितना हो गया 40 हो गया भाई साहब। कितना हो गया 40 बटे 2 यानी कितना हो गया 20, 40 बटे 2 यानी कि 20। तो 20 पकड़ो, 20 क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी किस में आएगी, 8 से 10 18 में नहीं आएगी, यस यहीं पे आएगी। ओके यहीं पर आएगी। तो देखिए यहाँ पर 40 आई है lower limit of the modal class और 40 ही आएगी lower limit of the median class, दोनों को जोड़ दो, जवान पे क्या है 80 है। तो भाई साहब देखते हैं, अरे वाह क्या बात है भाई, चौके पे चौका ये हो चुका है। ओके चलिए अगला क्वेश्चन। चलिए अक्षित, अक्षित भाई देखो यार यहाँ पे क्या बातें हो रही हैं, इधर पे ध्यान दो। <coughs> देखो the sum of the lower limit हो गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, how many student finished a race within one minute. One minute के अंदर कितने लोग फिनिश कर लेंगे, तो इसके लिए आपको बनानी पड़ेगी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। और याद रखना वन मिनट कहीं नहीं दिख रहा, हर जगह वन, वन मिनट बोला है ना, ओके। और वन मिनट में कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटी सेकंड। सिक्सटी सेकंड के अंदर कितने लोग फिनिश कर देंगे, ये देख लो भाई साहब, सिक्सटी सेकंड के अंदर कितने लोग फिनिश कर देंगे।
इकतीस लोग।
ओके कितने लोग फिनिश कर देंगे, यस बिल्कुल सही बात है 31, क्योंकि 40 से लेकर के 60 मिनट तक, मतलब यहीं तक की क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कितनी बनेगी 31, 31।
इकतीस।
तो करेक्ट आंसर कितना है 31। तो पार्ट ए खत्म हो चुका है भाई। अब चलते हैं पार्ट बी की तरफ। पार्ट बी की तरफ चलते हैं। सेक्शन नंबर 2 है, how many two digit number are divisible by 3।
तो तीन का पहाड़ा पढ़ दो 99 तक, तो वैसे मेरी जवान में ही आ गया भैया, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री थर्टी जा नाइन्टी नाइन, तो थर्टी थ्री आंसर आ गया डायरेक्टली इसका, मगर करना पड़ेगा। एक मिनट गलती हुई यहाँ पर, टू डिजिट नंबर बोला है, क्या बोला है?
दो
तो जब आप तीन का टेबल पढ़ रहे थे तो थ्री वन जा थ्री टू जा थ्री थ्री जा, अरे भाई साहब ये तो वन डिजिट वाले हैं, तो उस थर्टी थ्री में से तीन को निकाल दो, तो थर्टी थ्री में से तीन निकल गए तो आंसर कितना आया थर्टी।
सिक्स
बट आप ऐसा नहीं लगाओगे, आपको लगाना है रूल। तो आपको पता है कि जब टू डिजिट वाले चलते हैं एपी का कंसेप्ट बनाना पड़ेगा, तो टू डिजिट में पहला नंबर क्या बनेगा ट्वेल्व, फिर क्या बनेगा फिफ्टीन, फिर क्या बनेगा एटीन और डा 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 नाइन्टी नाइन, ऐसे चल के नाइन्टी नाइन। इस तरीके से पहले आपको एन निकालना पड़ेगा, A N equal to ninety nine लेके बोलो कर लोगे? चलो भाई साहब आ जाओ अगले क्वेश्चन में। In the figure quadrilateral ABCD circum circle circumscribing a circle with center O, AD perpendicular to AB, if radius of the in center is 10 है, तो आपको बताना है वैल्यू ऑफ द एक्स क्या होगी। सावधान सावधान सावधान। देखो बेटा ये यहाँ से यहाँ तक कितना है बेटा, एक्स है, पक्का?
पक्का।
यहाँ से यहाँ तक कितना है, एक्स है। तो टेंजेंट की प्रॉपर्टी से हमको पता है कि अगर ये यहाँ से यहाँ तक ये टोटल एक्स है, रुक जाओ रुक जाओ, और रेडियस कितनी है, टेन है, रेडियस कितनी है, टेन है, यस और नो? रेडियस यहाँ से यहाँ तक की टेन है। तो देखिए कैसे करना पड़ेगा आपको इसको सॉल्व, आराम से करिए, कोई जल्दबाजी की बात नहीं। देखिए <clears throat> देखिए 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 देखिए, यहाँ से आपने यदि परपेंडिकुलर डाल दिया, देखिए इसको करने के लिए तो इसने तमाम तरीके से काम कर रखा है, बट अपन अपने तरीके से करते हैं। In the figure quadrilateral ABC circumscribing circle with centre O, AD is perpendicular to AB. AD जो है परपेंडिकुलर है AB के, मतलब ये जो चीज़ है AD जो है परपेंडिकुलर है किसके, AB के है। बेटा देखो ध्यान से, तो अगर ये टेन है, <clears throat> इसको मैं ब्लैक पेन ले लूँ,
Yes sir, black pen.
चलो ब्लू ले लेता हूँ, ओके। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये टेन है, तो मेरे बच्चों बताओ ये भी कितना होगा, टेन, और ये टोटल कितना था, एक्स था, टोटल कितना था, एक्स में से टेन कट लिया तो ये कितना बच गया, ये बच गया एक्स माइनस टेन, कितना बच गया, एक्स माइनस टेन। बोलो बचेगा कि नहीं बचेगा, ओके। अच्छा ये टेन है और इधर की रेडियस अगर टेन है तो इधर की रेडियस भी कितनी होगी, ओके, तो ये भी कितनी होगी, टेन होगी, पक्का ना, हाँ ये भी होगी टेन। अच्छा ध्यान से देखो, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस इतने कितनी देखी है, ट्वेंटी सेवन, कितनी दे रखी है, ट्वेंटी सेवन। और आपको क्या निकालना है, आपको एक्स निकालना है, आपको क्या निकालना है, एक्स निकालना है। अरे भाई साहब इतना सरल क्वेश्चन कोई पूछता है? अगर ये ट्वेंटी सेवन है तो यहाँ तक की भी कितनी होगी, और थर्टी एट में से ट्वेंटी सेवन क्योंकि थर्टी एट पूरी है तो बताओ कितनी बच गई, इलेवन, कितनी बच गई, इलेवन। और ये है एक्स माइनस टेन, मतलब एक्स माइनस टेन किसके इक्वल होगा, इलेवन के, मतलब x minus ten equal to कितना, इलेवन। तो x equal to eleven plus ten बोले तो कितना, ट्वेंटी। चलो भाई साहब देखते हैं सही है कि नहीं है। अरे क्या बात है भाई, मिला मौका जड़ दिया है चौका। चलिए कोई दिक्कत नहीं है ना।
तो ये हो चुका अपने पास में, <clears throat> ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है। चलिए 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 अगला क्वेश्चन भाई साहब, अगला क्वेश्चन तो आप लोग को करना पड़ेगा कॉपी में, इसमें थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा क्योंकि ये क्वेश्चन जो है आपकी एनसीईआरटी का एग्जाम्पल का क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू हो जाइए बच्चे लोगों, प्यारे बच्चे लोगों, जल्दी से क्वेश्चन लिख लीजिए और शुरू हो जाइए। ओके, देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। कह रहा क्वेश्चन आराम से करेंगे इस क्वेश्चन को, थोड़ा टाइम लगेगा इसमें। In the given figure two tangent TP and TQ are drawn to the circle with centre O from an external point T. बेटा ये दो पॉइंट से, एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट यहाँ से खींची जा रही है बेटा, दोनों इक्वल होती हैं तो पता है ना आपको, ये दोनों टेंजेंट क्या होती हैं, इक्वल। अब आप क्या करो बेटा, इस एंगल को आप जो है यहाँ से आप इसको ज्वाइन कर दो। इस एंगल को आपने यहाँ से क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया। अब जैसे ही आपने ज्वाइन कर दिया बेटा तो दो चीज़ें हैं, ये वाला एंगल आप ले लो, इसको एक्स ले लो, और ये वाला एंगल भी कितना होगा एक्स, क्योंकि आपको पता है कि ये जो सेंटर से सेंटर मिलाने वाला एंगल है ये बराबर होता है। बोलो पता है कि नहीं पता है? ओके, तो एक तो एंगल अपने पास लेना है पी टी क्यू। तो भैया एंगल पी टी क्यू आपको क्या दिख रहा है, टू एक्स दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? बिल्कुल साफ दिख रहा है। देखो पी से लेके टी, टी से लेके क्यू कितना हो गया, टू एक्स। और दूसरे एंगल की बात कही जा रही है ओ पी क्यू, कहाँ है भाई साहब O P Q, O P और यहाँ पे क्या है क्यू। इस एंगल का मैं नाम ले लेता हूँ बेटा वाई, कैसा रहेगा बोलो, ठीक है। इस एंगल का नाम मैंने क्या ले लिया, वाई। ओके बहुत बढ़िया। अब बच्चों जी देखो, आपको सबको पता है कि ये एंगल अगर वाई है तो यहाँ से ध्यान से देखो, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ तो शायद और अच्छा लगेगा। ये देखिए, ये पूरा का पूरा एंगल यहाँ से लेकर के, यहाँ से लेकर के ये पूरा का पूरा एंगल कितना होता बोलो, 90 डिग्री होता, बोल गए, बहुत बढ़िया।
Ninety
तो ये एंगल अगर y है तो ये खोपचे के अंदर बैठा हुआ एंगल कितना होगा, 90 माइनस वाई, बोलो होगा कि नहीं होगा?
minus y
तो ये जो एंगल होगा, इस एंगल का नाम कितना होगा, 90 माइनस का वाई। बोले क्लियर है कि नहीं है? ओके, तो ये एंगल हो गया अपने पास 90 माइनस का वाई। यस, ये वाला जो एंगल हो गया जो बाहर बैठा हुआ है, ये एंगल हमारे पास कितना हो गया, 90 माइनस वाई। <clears throat> अब देखिए ये एंगल आपको पता है ना, ये एंगल कितना होता है, 90 होता है कि नहीं होता है? ओके, अब देखिए आपके पास में, आपके पास में ये एंगल कितना है, एक्स, ये एंगल कितना है, एक्स, और ये एंगल आपके पास में जो बाहर वाला एंगल है ये कितना है, 90 माइनस वाई, और ये एंगल कितना है आपके पास में, ठीक है ना, क्लियर हो गया। अब देखो थोड़ा सा जूम ही कर लूँ भाई, नहीं तो आपको दिखना बंद हो जाएगा। अब ठीक दिख रहा है? चलिए अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ। देखिए आपको किस ट्रायंगल के अंदर अपनी बुद्धि लगानी है, मैं आपको रेड कलर से उसको ड्रॉ, ड्रॉ कर देता हूँ। ए चलो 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 यहाँ से यहाँ, चलो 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 यहाँ से यहाँ, और चलो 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 यहाँ से यहाँ। बस आपको ये ट्रायंगल देखना है। अब इस ट्रायंगल में देखिए एंगल सम प्रॉपर्टी लगाइए, क्या लगाइए, एंगल सम प्रॉपर्टी। तो इसका एक एंगल कितना है एक्स, एक एंगल कितना है 90 माइनस वाई, और दूसरा एंगल कितना है 90 इक्वल टू कितने डिग्री, अरे 90 और 90 कितना होता है 180, 180 से 180 कैंसिल हो गया, तो x माइनस वाई कुछ नहीं पता मतलब कितना हो, जीरो हो गया।
ninety minus ninety one eighty. अरे ख़त्म हो गया।
तो x इक्वल टू कितना हो गया, Y. बोलिए यस और नो, मतलब जो y है वो किसके इक्वल है, x के इक्वल है। अब ध्यान से देखिए आपसे किस एंगल के बारे में पूछा जा रहा था, आपसे पूछा जा रहा था, ये देखो भाई साहब, एंगल पी टी क्यू के बारे में। किसके बारे में पूछा जा रहा था? Angle P T, P T Q नहीं, पी टी ओ है। क्या है एंगल? पी टी ओ है कि पी टी क्यू है? Yes, angle P T Q. Okay, angle आपसे पूछा जा रहा था पी टी क्यू के बारे में। तो ध्यान से देखिए एंगल पी टी क्यू क्या है। तो यहाँ से देखिए एंगल पी टी क्यू जो है टू टाइम्स ऑफ एक्स है कि नहीं है, बताइए। Angle P T Q equal to कितना है, two times of x, yes और no, equals to two time of x. तो angle P T Q equal to two times of, और एक्स क्या था, एक्स एंगल पी टी क्यू है, एक्स किसके इक्वल था, वाई के इक्वल था कि नहीं था? तो मैं यहाँ एक्स की जगह वाई रख दूँ तो कोई लड़ाई, ओके।
नहीं होगी।
तो ये हो गया कितना एंगल वाई, और भैया वाई क्या है, ध्यान से देखिए ये वाई छोटा वाला एंगल है कि नहीं है, है ना। और इस वाई का नाम क्या है भाई साहब, अभी देखिए जो वाई का नाम है मैंने बताया था आपको, ये जो वाई है ये है कितना ओ पी क्यू, कितना है वाई है कितना ओ पी क्यू। तो चलिए मैं इसकी वैल्यू रख देता हूँ। तो angle P T Q equal to two times of angle O P Q, यही प्रूव करना था ना, तो ये हो गया हैंस प्रूफ। तो जल्दी से एक बार कॉपी में अपने अपने बना लें इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको छोड़िए मत, बना लीजिए। ओके ओके, तो देखिए दोस्तों दो क्वेश्चन थे, एक ये वाला था और इसके और में ये वाला था, दोनों क्वेश्चन अपन ने कर लिए, मजे आ गए। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भाई साहब, height and distance application of trigonometry, बिल्कुल अच्छा चैप्टर, बहुत ही प्यारा चैप्टर है और इसके सारे क्वेश्चन आई थिंक आप लोगों से सबसे बन जाते हैं। देखो क्या कह रहा है question, a kite is flying at a height of 90 metre above the ground, 90 metre ऊपर उड़ रहा है। The string attached to the kite is temporarily, uh, temporarily tied to the point on the ground. Inclination 60 degree दिया है। Find the length of the string. ओ भाई कितना इजी क्वेश्चन है, लेंथ निकालनी है और परपेंडिकुलर दिया है, मतलब साइन थीटा का चमत्कार होगा। Sine 60 is equal to perpendicular upon hypotenuse लगाइए, जल्दी से लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग निकालिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बोलो बन जाएगा? ओके, सो सिंपल गाइस। देखिए दोस्तों अगला को जो क्वेश्चन है ये बहुत थोड़ा सा इसको अजीब टाइप का क्वेश्चन है, इसको आपको करके जाना चाहिए एग्जाम में। तो ये कैसे करते हैं, इसके लिए एक ट्रिक होती है, एक टेक्निक है प्रॉपर। देखिए सबसे पहले आप एक स्क्वायर ले लीजिए, जो आपके पास स्क्वायर दिया है, तो ये 14 है, ये भी 14 है, ये भी 14 है और ये भी क्या है 14। अब इस 14 में से ये जो है सेमी सर्कल आपको दिख रहे हैं, तो अगर आप ये सेमी सर्कल का एरिया और एक ये सेमी सर्कल का एरिया माइनस कर देंगे, ओके, तो एक ये सेमी सर्कल आप माइनस कर देंगे तो आपके पास क्या बच जाएगा, ये वाला जोन बच जाएगा और ये वाला जोन बच जाएगा। बोलिए, क्योंकि आपने इसको बाहर फेंक दिया, बोलिए ऐसा नो, तो आपने इनको बाहर फेंक दिया तो आपके पास ये बच गया जोन और ये बच गया जोन जो आपको निकालना है। बोलिए ऐसा नो, तो आपने किया है, क्या किया है आपने, 14 का स्क्वायर, ये क्या है area of the square, minus दो सेमी सर्कल मतलब एक सर्कल, दो सेमी सर्कल ना, दो सेमी सर्कल माइनस करें मतलब एक सर्कल दो सेमी सर्कल, तो एक सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो रेडियस क्या बनेगी भाई साहब, सेवन बनेगी। क्या बनेगी, सेवन, क्योंकि डायमीटर चौदह का है तो रेडियस बनेगी सेवन का स्क्वायर। अभी रुक जाओ, ये तो एक पार्ट हो गया है, कौन कौन सा पार्ट आ गया, ये पार्ट आ गया और ये पार्ट आ गया। अभी अपन को ऊपर वाले भी पार्ट चाहिए है, तो चलो भाई साहब इसको रफ कर दिया जाए, ये हो गया रफ। ओके, अभी देखिए आपको अंदर वाले पार्ट चाहिए हैं, ये वाले।
अंदर वाले।
तो अगर मैं अगेन बिल्कुल, अगर मैं अगेन सोचो बिल्कुल फ्री माइंड से ये सोचो कि अगर मैं इस स्क्वायर से अगर ये वाला पार्ट माइनस कर दूं और ये वाला पार्ट भी माइनस कर दूं, अगर फ्रीली मैं ये पार्ट माइनस कर दूं तो देखिए मेरे पास ये पार्ट और ये पार्ट बचेगा कि नहीं बचेगा। और फिर से यदि मैं ऐसा करता हूं तो मैं क्या करता हूं, एरिया से मैं एक सर्कल को माइनस कर रहा हूं ना, तो मतलब कुछ भाई काय को परेशान होना, सीधे क्या कर दो इसका डबल, क्योंकि जो काम आपने किया इसी को डबल कर दिया, बोलिए ऐसा नो। तो टू टाइम्स ऑफ देखिए फोर्टीन का स्क्वायर कितना हुआ वन नाइन्टी सिक्स, मतलब pi by two, pi twenty two by seven, और सेवन का स्क्वायर सेवन इंटू सेवन भाई साहब।
अपना आंसर आ गया।
चलिए सेवन से सेवन कैंसिल, तो two times of one ninety six minus बाईस गुणे सात ट्वेंटी वन फिफ्टी फोर माइनस कर दो भाई, वन नाइन्टी सिक्स में से वन फिफ्टी फोर को माइनस करो, छः में से चार गए एक, नौ में से पाँच गए चार, तो forty one multiply by two कितना हुआ eighty four, forty one multiply by two, forty one multiply by two, answer कितना आ गया एट्टी टू।
sir देख।
एक मिनट, कुछ थोड़ी सी कुछ, ओ फोर्टी टू है, छः में से चार गए दो, sorry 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 so sorry, so correct answer कितना हो गया एट्टी फोर मीटर स्क्वायर।
तो फोर्टी टू आएगा वो माइनस करने।
वाह भाई एट्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर, बहुत शानदार एरिया। ओके, तो इस तरीके से बन जाएगा ये, बस इतना ही है, तो नोट कर लीजिए इसको। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये है आपके पास किसका, कंस्ट्रक्शन का, जो कि हट चुका है। So okay, tata bye bye. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लियो भाई, क्वेश्चन कह रहा है the median of the following data is sixteen, इस, इस डेटा का मीडियन कितना है सिक्सटीन दिया है। कह रहा फ्रीक्वेंसी फाइंड करो, तो सबसे पहले आपको टोटल डेटा दिया गया है। देखिए यहाँ पर टोटल, टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी है सेवेंटी है, कितनी है सेवेंटी, मतलब इन सबको जोड़ो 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 और कितना आएगा सेवेंटी। तो चलो भाई साहब पहले टेबल के टेबल बना लेते हैं। ये देखिए टोटल फ्रीक्वेंसी आपको सेवेंटी दी गई, क्यूमुलेटिव बनाइए, क्यूमुलेटिव आएगी fifty five plus A plus B, fifty five plus A plus B equal to कितना हो गया सेवेंटी हो गया। Fifty five plus A plus B equal to कितना हो गया seventy, so A plus B equal to कितना हो जाएगा फिफ्टीन, इक्वेशन नंबर वन। अब देखिए जो आपके पास फ्रीक्वेंसी दी गई है वो कितनी दी गई है भाई साहब, कितनी दी है फ्रीक्वेंसी सिक्सटीन, कितनी है फ्रीक्वेंसी सिक्सटीन। तो सिक्सटीन किस क्लास में होगी, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें हाँ। तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी आपकी मीडियम क्लास है, क्योंकि फिफ्टीन से लेके ट्वेंटी के बीच में क्या बैठी हुई है सिक्सटीन बैठा हुआ है। तो सिक्सटीन की फिफ्टीन टू ट्वेंटी के बीच में है, आ जाओ ताला लगाते हैं, ये है फिफ्टीन टू ट्वेंटी। ओके एग्जैक्ट। तो इसकी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी कितनी है फिफ्टीन और इसकी क्यूमुलेटिव कितनी है थर्टी नाइन प्लस ए, बट हम लोग को ऊपर वाले से मतलब होता है। तो आ जाओ फॉर्मूले में रख देते हैं सब कुछ, फार्मूला सबको याद होगा, median equal to L plus N upon two minus C F upon small F into कितना H into कितना? एच। तो बोलो सब कुछ रख दोगे और फाइनली आपको ए की वैल्यू आ जाएगी, और ए की value A plus B equal to कुछ आया था ना अभी ऊपर seventy, yes A plus B equal to पंद्रह, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई है eight, so eight plus B equal to fifteen, so B equals to fifteen minus eight, how much? Seven. Okay so done, एक बेहतरीन सा क्वेश्चन हो चुका है। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। The following distribution shows the dairy product allowance children of the locality, the mean pocket allowance is eighteen, find the missing frequency. Okay, मतलब यहाँ पर मीन दिया गया है, पिछले बार क्या दिया गया था मीडियन, और इस बार क्या दिया है आपको निकालना है। तो मीन में भाई क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं है, तो अपन को क्या निकालना पड़ेगा? मिड पॉइंट। क्या निकालना पड़ेगा? Mid point. तो आ जाओ, सबसे पहले देखो तेरह से तेरह, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, जीरो पॉइंट फोर ने जोड़ने, हाँ जोड़ने घटाने की कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये अलग अलग होता तो चौकन्ने हो जाना, जीरो पॉइंट फाइव को जोड़ना और जीरो पॉइंट फाइव को घटाना। ओके सो देखिए ग्यारह से तेरह नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं? थ्री। ओके तो मिड पॉइंट निकालो, ग्यारह और तेरह का क्या होगा मिड पॉइंट? बारह। ओके अब चलिए इसके बाद क्या लगा लीजिए, बीच का बंदर कौन है? बीच का बंदर अठारह है। बीच का बंदर कौन है इसमें? अठारह, ये ले लिया देखिए बीच का बंदर, और हर डेटा में से माइनस करते जाइए, ये माइनस करेंगे ये बन जाएगा डी आई, ये बन जाएगा एफ आई डी आई, और F I D I total को ऐड कर देंगे, और आपको मीन कितना दे रखा है? एटीन। मीन कितना है? Eighteen. So eighteen equal to A plus sigma F I D I, total sum कर दिया, के की वैल्यू कितनी आ गई? एट आ गई, डन हो गया भाई साहब। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जलवेदार question, one upon x plus one plus two upon x plus two, क्या करना है? एलसीएम ले लो, कुछ मिलाकर काटा कूटी करो जो भी करना है, और इसके बाद सॉल्व कर लो। इसके बाद B square minus four A C upon two A लगा के आंसर निकाल लो, और आंसर रूट में आएंगे तो हमेशा पेयर में आएंगे, two plus root three and two minus root three, done. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The two palm trees are equal height of standing opposite to the each other. तो दो पाम के ट्री है, एक यो और एक यो। ओके, क्या क्या ये लगे हुए ट्री इक्वल हाइट के, मतलब ये भी एच का है और ये भी कितने का है? एच का है। Opposite to the each other either side of the river which is eighty metre wide. Okay, नदी की चौड़ाई कितनी है भाई साहब? एट्टी मीटर। ओके, अस्सी मीटर है। The angle of elevation of the top of the trees are sixty and thirty. तो भाई साहब जो ट्री पास में होगा उसका एंगल ऑफ एलिवेशन ज़्यादा होगा। ओके ओके, टावर से देखिए टू पाम ट्रीज है, the angle of elevation of the top of the trees, तो जो पॉइंट यहाँ पास में होगा वो सिक्सटी पे देखेगा और जो पॉइंट दूर में होगा वो कितने पे देखेगा? थर्टी पे। बोली क्लियर है? तो दो ट्रायंगल आपके पास बन गए हैं, डायग्राम कुछ इस तरीके से बन चुका है, एक है सिक्सटी का, एक है थर्टी का। अगर टोटल के बीच की हाइट एट्टी है तो एक आप किसी को एक्स ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं? <clears throat> यस, तो एक आप किसी को एक्स ले लेंगे तो सिक्सटी डिग्री वाले में देखिए मैं मान लेता हूँ एक्स, कितना मान लेता हूँ एक्स, तो ये कितना बनेगा? एट्टी माइनस एक्स। अगर ये एक्स है तो ये कितनी होगी? So this will be eighty minus x. Now guys apply the tan theta because we are counter with perpendicular and base. Okay, so tan theta is equal to perpendicular upon base, h upon x, तो root three is equal to h upon x. H की वैल्यू कितनी आ गई? Under root three x. Done. Now again tan theta लगाइए यहाँ पे। So tan theta degree, tan thirty degree is equal to perpendicular upon base, perpendicular is h and base is 80 minus x. So 1 upon root 3 is equal to h upon 80 minus x. So I am writing here 1 upon root 3 is equals to h upon 80 minus x. But बच्चों अभी आपने h की वैल्यू कितनी निकाली थी, रूट थ्री एक्स निकाली थी ना, तो अगर मैं इस h की जगह रूट थ्री एक्स रख दूं तो पुलिस मुझे पकड़ेगी क्या? नहीं पकड़ेगी। Root three x into root three कितना हो गया, three. Okay, root three into root three कितना हो गया, three. Three is equals to कितना होगा, cross multiply eighty minus x and x plus three x equal to four x, four x equal to eighty, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया, ट्वेंटी। सो मतलब एक पेड़ से कितनी दूरी है इसकी, ट्वेंटी, और दूसरे से कितनी होगी, sixty. So answer is correct, twenty and sixty. Okay correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the angle of depression of the top and bottom of a building 50 metre high as observed from a top of the tower at 30 and 60 degree. तो दो टावर हैं। Okay, the angle of elevation top of top and bottom of a building 50 meter high observed from the top of the tower 30 and 50 degree. The height of the tower, find the height of the tower and also horizontal distance between the building and the tower. तो भाई सारी चीज़ें आपको निकालनी है। ऐसे क्वेश्चन हमने बहुत सारे ढेरों करे हैं। तो देखिए ये है अपने भाई साहब टॉप ऑफ द टावर और ये है बिल्डिंग। ओके, तो <clears throat> बिल्डिंग का एंगल ऑफ जो डिप्रेशन बन रहा है, ओके, बिल्डिंग का जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है कितना बन रहा है, थर्टी एंड सिक्सटी। तो ऊपर वाला पॉइंट थर्टी और नीचे कितना है, सिक्सटी है। तो दो ट्रायंगल बना लीजिए, बोली बन जाएगा ना इसमें तो कुछ।
बन जाएगा सर इजी।
यस, इसके जैसे हमने काफ़ी क्वेश्चन करें तो करेक्ट आंसर कितना आ रहा है, forty three point two five. So guys इतनी मेहनत करने के बाद हमारा पहला पेपर हो चुका है, बहुत मज़ा आया। ओके, तो चलिए ऐसे पेपर करते रहिए। All the best, thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. This is Lokesh sir signing off.